दोस्तो आज की वीडियो में हम लसुन के बारे में बात करेंगे लसुन प्याज की ही एक परजाती है लसुन का वैग्यानिक नाम ऐलियम सेटिवूम एल है लसुन पुरातन काल से पाक और और औज़्धी के रूप में परियोग हो रहा है इसकी एक खास गंध होती है इसका स्वाद तीखा होता है जो पकाने पर काफी हद तक ठीक हो जाता है लसुन की एक गाठ जिसे आगे कई मासल या पुथी में विभाजित किया जा सकता है पोधे का सबसे ज़्यादा उप्योग किये जाना वाला भाग यही होता है लसुन की गाठ का उप्योग ओस्दी के रूप में भी किया जाता है लसुन की पत्तियां तना और फूल का भी प्रयोग होता है जब आम तोरपर वहे नर्म होता है लसुन का छिल्का जो इसके विविन भागो और गाठों से जुड़ी जड़ों से जुड़ा रहता है सबसे अधिक उत्पादन चीन में होता है भारत दूसरे नंबर पर लसुन के उत्पादन में सामिल है लसुन में सलफर के योगिकों के अलावा प्रोटिन, विटामिन, एंजैम्स, सैपोनिन, फ्लेनो, वाइड आधी पदार्थ पाए जाते हैं यदि रोजना नियमत रूप स मद्दे एशिया से आया है अब पूरी दुनिया में ये उगाया जाता है घरेलू जरूरतों को पूरा करने के अलावा भारत 17,852 मेट्रिक टन लसुन का निद्यात भी हर साल करता है तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही लसुन के बारे में ये रोचक तथे आपको सा पसंद आई है दोस्तों वीडियो पसंद आई तो मेरी योट्व चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना मिले मिलते हैं एक दूसरी वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद